आप सभी को रामो का नमस्कार। ज्योमेट्री के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं इस इस लेसन में आपकी क्या क्या लर्निंग होने वाली है। तो देखिए जो क्वेश्चन आपके सामने ये क्या कह रहा है, कह रहा है ए बी एक स्ट्रेट लाइन है। So I have drawn A B straight line और कह रहा है सी और डी जो पॉइंट्स हैं वो एक ही साइड में है ए बी के, इस तरीके से कि आपका जो ए सी है, ये पॉइंट सी है आपका, ए सी जो है ये कह रहा है परपेंडिकुलर है ए बी से, और जो आपका डी बी है, डी बी है ये भी आपका परपेंडिकुलर है ए बी से, तो डी पॉइंट कहीं यहाँ ले लेता हूँ मैं। फिर कह रहा है let A B and B C meet at E, तो ये मैंने लिया बी सी, ये मैंने लिया ए डी, और ये कहाँ मिल रहे हैं, ये पॉइंट ई पे मिल रहे हैं। अगर ये पॉइंट ई पे मिल रहे हैं तो देखिए क्या बोल रहा है आपसे, ए ई अपॉन ए डी, तो मैं लिख रहा हूँ ए ई अपॉन ई डी, ये लिख दिया मैंने, जो sorry A E upon A D मुझे लिखना है, जो ये पूछ रहे हैं, तो कोई इशू नहीं है। पहले हम ये अंडरस्टैंड करते हैं कि जो हमें निकालना है उसको, उसके पहले हम क्या ऑब्जर्वेशन देख रहे हैं जो हमारे काम की हो सकती है। देखिए यहाँ पर जो ए बी लाइन आपको दिख रही है, एक चीज़ आपको पहले समझना है कि ए सी लाइन और बी डी लाइन, ये दोनों लाइन क्या है, एक ही लाइन के परपेंडिकुलर है। अगर मैं आपको कोई एक लाइन दे रहा हूँ और उसके परपेंडिकुलर आप दो लाइन्स खींचोगे, कोई भी दो लाइन्स परपेंडिकुलर खींचोगे तो ये आपस में पैरेलल होती हैं, ध्यान रखना हमेशा। एक लाइन के परपेंडिकुलर एक लाइन खींची, दूसरी खींची परपेंडिकुलर उसी के, they will be parallel. So I can say that these two lines are parallel. अब मैं इसको हटा दे रहा हूँ। अब जैसे ही इसको हटाऊंगा ना, आपके दिमाग में कुछ ना कुछ आपको अच्छा याद आएगा। अच्छा क्या याद आएगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए अच्छा आपको ये याद आएगा अगर आप ध्यान से सोचेंगे तो, कि ये जो डायग्राम है इससे पाला आपका पड़ चुका है। ये जो है लाइन आपकी इसके पैरेलल हो गई, इसके पैरेलल हो गई, और फिर ये जो ट्रायंगल बनता है ये दोनों क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, सिमिलर ट्रायंगल होते हैं, सिमिलर ट्रायंगल होते हैं। और इसमें करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या क्या होती हैं, देखो ये आपका ए ई है, ये आपका ई डी करस्पॉन्डिंग होता है, तो यहाँ पर ये चीज़ें आपकी डिटेल में डिस्कस हुई हैं। ये आपका जो सी ई है और जो आपका ये ई बी है, ये दोनों सिमिलर होते हैं। तो आप यहाँ से क्विकली एक रिलेशनशिप लिख सकते हो फटाफट, क्योंकि करस्पॉन्डिंग साइड्स मालूम है। आप कह सकते हो कि जो ए ई का रेशियो, ए ई का रेशियो ई सी से होगा, या आपको ए डी लिखना है तो पूरा लिख लो, ए ई का रेशियो जो आपका ई डी से होगा, यही रेशियो आपका ए ई रेशियो ई डी अगर आपने लिखा, this will be simply equal to C E upon C E upon C B. C B लिखोगे नहीं, सी ई अपॉन ई बी, ठीक। मतलब इस वाले ट्राइंगल का एक साइड लिया ए ई तो अपॉन ई डी, दूसरे वाले ट्राइंगल का तो सेम मैंने वही कहा कि इधर आपका सी ई अपॉन ई बी वो लिख दिया। अब आपको ई डी तो नहीं चाहिए भाई, ए ई अपॉन ए डी चाहिए, तो ए ई अपॉन ई डी कैसे मिलेगा, देखो कैसे मिलेगा। इन दोनों को रिवर्स कर लो। अगर इन दोनों को मैं रिवर्स करता हूँ तो ये हो गया ई डी अपॉन ए ई, यहाँ आपका क्या हो गया ई बी अपॉन सी ई, और इन दोनों में प्लस वन प्लस वन कर लिया, ई डी प्लस ए ई अगर आप इसको जोड़ दोगे तो आपको मिल जाएगा E D plus A E upon A E is equal to E B plus C E, E B plus C E upon C E, ठीक है। अब ये ई डी प्लस ए ई देखो क्या है, ई डी प्लस ए ई आपका क्या है ए डी, और ई बी प्लस सी क्या है, ई बी प्लस सी आपका क्या है बी सी।
ठीक है, ये देखो आपको ध्यान से मैंने आपको क्या वैल्यू दिखाई, मैंने आपको दिखाया कि आपको मिला है यहाँ पर A D upon A E आपने अगर लिखा है, और ये वैल्यू आपको किसके बराबर मिल रही है, this value you are getting to be equal to A D upon A D upon A E अगर आप लिखते हो यहाँ पर तो is equal to what I am getting is B C upon C E, B C upon C मिल रहा है। जो आपसे पूछा गया वो क्या पूछा गया, इन दोनों के उल्टे का सम। अगर मैं रिवर्स लिखता हूँ तो मुझे अब ये पता लग गया कि ए ई अपॉन ई डी जो मेरा है वो सी ई अपॉन बी सी के बराबर है। ये मुझे मालूम चल गया कि ये दोनों टर्म आपस में बराबर हैं, बस, और मुझे कुछ नहीं मालूम है कि इनका सम कितना है। ठीक है, क्योंकि इनका सम कितना है मैं नहीं जानता हूँ, ना ही ये आपका वेरिएबल टू कांस्टेंट वाला केस है hundred percent. Why? Because none of these भी दिया हुआ है। ठीक है, अगर लेट से डी ऑप्शन में लिखा होता वन टू थ्री फोर कोई नंबर लिखा होता फिर तो हम इसको कुछ भी मान के निकाल लेते, क्योंकि मुझे पता था हर केस में सेम ही आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, नन ऑफ दीज दिया हुआ है। आप खुद ही देखो कि आई कैन फाइंड कि A E upon A D, A E upon A D जो है वो आपका सी ई अपॉन सी बी के बराबर है। और ये रिलेशन ना आप चाहो तो थोड़ा सा इसको आप डायरेक्ट ध्यान रखो, आपके लिए काफ़ी आसानी है कि सी ई अपॉन पूरी लेंथ अगर आप लिखते हो बी सी है ना, इज इक्वल टू दिस, आपने लिखा ए ई अपॉन पूरी लेंथ अगर आप लिखते हो that is going to be A D, है ना, these things are going to be equal, है ना। तो ये आप रिलेशनशिप डायरेक्ट ध्यान रख सकते हो, but what is more important is that ये दोनों बराबर हैं बट इनका सम मुझे नहीं पता। ठीक है, वो डिपेंड करेगा कि डायग्राम में कौन सी वैल्यू क्या है। ये दोनों बराबर हैं but I can not tell you anything, क्योंकि और कोई एब्सोल्यूट वैल्यू मुझे पता ही नहीं है। मैं नहीं जानता ना कि ए ई अपॉन ए डी का रेशियो क्या है, कुछ भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि डी इसकी इसकी लेंथ में क्या रेशियो है, right. So I don't know that, so if I don't know that I can not say what is answer, none of this. ठीक, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एबीसी एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें बीसी आपका फाइव है, एसी आपका ट्वेल्व है, डी एक पॉइंट है हाइपोटेनस पे, हाइपोटेनस क्या है ए बी। तो ये पॉइंट जानना जरूरी था कि भाई हाइपोटेनस क्या है, लाइन ए बी। ए बी अगर हाइपोटेनस है सर तो ए बी आपको क्या दिया हुआ है ट्वेल्व, नहीं देखो सी आपका राइट एंगल है, आपको क्या क्या दिया हुआ है, ए सी आपको ट्वेल्व दिया हुआ है, बी सी आपको फाइव दिया हुआ है, और ये आपको पता ही चल गया थर्टीन होगा। ठीक है, फाइव ट्वेल्व थर्टीन ये होता है। फिर देखो आपको क्या दिया हुआ है, आप करा कि यहाँ पर एक पॉइंट हमें ऐसे लेना है कि जो बी सी डी एंगल हो वो थर्टी डिग्री हो जाए, यहाँ डी हो गया, ये एंगल आपको थर्टी डिग्री प्रोवाइडेड है, राइट। सी डी की लेंथ आपसे पूछ रहा है, सी डी की लेंथ पूछ रहा है, यानी ये पूछ रहा है सी डी की लेंथ, मैंने इसको बोल दिया लेट्स से एक्स, सी डी की लेंथ पूछ रहा है, मैंने इसको एक्स बोल दिया। आप जरा ध्यान से करते क्या है कि कैलकुलेशन करनी है, मैं इस लेंथ को वाई मान लेता हूँ, इसको मैं थर्टीन माइनस वाई मान लेता हूँ, और मैं लगाऊंगा साइन रूल। ठीक है, साइन रूल लगाऊंगा क्योंकि देखो ये कोई नाइन्टी डिग्री थोड़े ना है, ये एंगल पता ही नहीं है मुझे। साइन रूल मैं कैसे लगाऊंगा, और ये आपको कहीं ना कहीं अच्छे से अंडरस्टैंड करना होगा कि साइन रूल यहाँ पर कैसे लगेगा।
जो आपको B C D angle 30 degree दिया है तो एक चीज़ आपको और मालूम चल जाएगी कि ये वाला एंगल 60 डिग्री होगा, क्योंकि ये तो पता ही है कि ये सी पे राइट एंगल है, तो ये एंगल 60 डिग्री लगेगा, राइट। अब देखो साइन रूल आपको लगाना है और कैसे लगाना है ये मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखो एक चीज़ आप मुझे बताओ कि यहाँ से साइन बी आप निकाल सकते हो। जैसे मैं पूछूंगा साइन बी, आप कहोगे परपेंडिकुलर 12 अपॉन बेस 13, ये हो गया। ऐसे ही यहाँ पर अगर मैं आपसे साइन ए पूछूंगा तो आप साइन ए भी बोल दोगे five upon twelve, five upon thirteen, ये परपेंडिकुलर बनेगा और ये बेस, ये हाइपोटेनस बनेगा। ट्वेल्व अपॉन थर्टीन और फाइव अपॉन थर्टीन साइन ए और साइन बी मुझे मालूम है, तो अगर इनका इस्तेमाल करना हुआ तो कोई तकलीफ नहीं है। अब साइन रूल अगर मैं लगाऊंगा किस ट्राइंगल में, वो ट्राइंगल है मेरा बी सी डी, ध्यान से देखना। आप कहोगे कि आई कैन क्विकली से एक्स के अपोजिट क्या है आपका, साइन बी है, है कि नहीं है? तो आप क्या कह सकते हो कि x upon sine A sine B, x upon sine B यहाँ पर लिख दिया will be equal to y upon sine thirty. यहाँ पर कोई कन्फ्यूजन नहीं है। और मुझे अल्टीमेटली क्या निकालना है बताओ, सी डी की लेंथ निकालनी है। सी डी का मतलब एक्स निकालना है, मुझे वाई एलिमिनेट करना है। अब मुझे यहाँ सब कुछ मालूम है, आप ध्यान से देखो, यहाँ मुझे सब कुछ मालूम है। मुझे साइन थर्टी पता है एक बटा दो है, एक बटा दो से रिप्लेस करोगे तो ये क्या मिल जाएगा आपको टू वाई। मुझे साइन बी की वैल्यू मालूम है कि वो बारह बटे तेरह है, तो ये थर्टीन बाई ट्वेल्व भी बन जाएगा। एक रिलेशन मैंने क्विकली यहाँ लिख दिया। सेकंड रिलेशन कैसे आएगी वो देखो, किस ट्राइंगल में जाऊँगा आप, ट्राइंगल ए सी डी में पहुँच जाऊँगा। ट्राइंगल ए सी डी में पहुँचते ही मैं कहूँगा कि ये हो गया मेरा एक्स अपॉन, ध्यान से देखना, एक्स अपॉन ये साइन ए बनेगा। साइन ए कितना है आपका पाँच बटे तेरह है, तो ये आपका तेरह बटे पाँच बना देगा तुरंत ही। Is equal to, is equal to ये आपका है क्या, thirteen minus y, thirteen minus y divided by sine sixty. Sine sixty आपका रूट थ्री बाई टू होता है, तो रूट थ्री यहाँ आएगा और टू आपका कहीं यहाँ आएगा, और वो टू आप ले जाके यहाँ भी बिठा सकते हो और ये टेन बन जाएगा सीधे, ठीक है। तो यहाँ टू आया, मैंने उठा के यहाँ रख दिया, बात एक ही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। सो अल्टीमेटली मेरे पास कुछ इस तरह की वैल्यू आएंगी। अब आपको पता है आपको निकालना क्या है, आपको एक्स निकालना है कि वाई निकालना है। आपको एक्स निकालना है तो वाई को एलिमिनेट करेंगे, तो वाई एलिमिनेट करेंगे तो आप तेरह बटे छब्बीस रखोगे, y is equal to thirteen by twenty six x, that's what I need to put. तो जैसे ही मैं इसको लिखूंगा आपको देखो ये क्वेश्चन में क्या बनेगा, थर्टीन एक्स बाई टेन इधर है और वहाँ पर y की वैल्यू अगर मैं थर्टीन एक्स बाई ट्वेल्व लिखता हूँ, थर्टीन एक्स बाई ट्वेंटी फोर, ये y है ना, यहाँ पर ऐसे करके लिखूंगा, आप खुद बताओ क्या होगा। थर्टीन बाहर आ जाएगा और अंदर क्या बचेगा आपको ध्यान से देखना है, you will get one minus one by twenty four, that's what you will get, क्योंकि थर्टीन मैंने कॉमन ले लिया, थर्टीन मैंने कॉमन ले लिया तो जो वैल्यू मेरे पास थी y की वैल्यू को मैं रिप्लेस कर रहा हूँ थर्टीन बाई ट्वेंटी फोर एक्स से, Thirteen by twenty four x से, तो this value will be actually like this, है ना। You will have thirteen common, one minus x by twenty four divided by root three, तो यहाँ रहेगा ही रहेगा। अब आपको करना क्या है, आपको x के कंपोनेंट इकट्ठा करने पड़ेंगे, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया, thirteen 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 cancel out हो गया। यहाँ मेरे पास क्या बच रहा है आपको ध्यान से देखना है, I am having x upon ten. अगर रूट थ्री भी उधर ले जाऊँ तो मेरे पास है x root three upon ten plus x upon twenty four है मेरे पास, और ये वैल्यू वन के बराबर है। यहाँ से मेरे को बस x निकाल लेना है। तो अगर मुझे यहाँ से x निकाल लेना है, x की वैल्यू मुझे अल्टीमेटली आइडेंटिफाई करनी है कि क्या है, so I will try to take L C M one twenty. One twenty से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वन ट्वेंटी उधर जाएगा, वन ट्वेंटी से मल्टीप्लाई किया तो ये बनेगा आपका twelve root three plus five, ठीक, x into twelve root three plus five is equal to one twenty. X की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो यहाँ से क्या मिलेगी, one twenty upon twelve root three plus five which is nothing but D option, ठीक है। तो क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग था, इंटरेस्टिंग था, आपको ये कहीं ना कहीं अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि दिस क्वेश्चन वॉज इंटरेस्टिंग, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, ठीक है, कि क्वेश्चन कैसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। पर पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, if you follow the right process you can do it, है ना। साइन रूल लगाना है और y को एलिमिनेट करना है, x की वैल्यू आ जाएगी, कोई चैलेंज आपको यहाँ पर नहीं आने वाला है। अब देखिए डायग्राम अगर थोड़ा सा स्केल्ड होता then you could have thought something different as well. जैसे आप कुछ और दिमाग तब लगा सकते थे मे बी कि आप कहते ये फाइव की तरह लगता, अगर ये ट्वेल्व की तरह लगता, है ना, तो हम कहते कि चलो हम अगर लाइन ये थर्टी डिग्री की ड्रॉ कर रहे हैं तो मेरे पास कुछ ऐसी लाइन बनेगी, ऑल राइट, कुछ ऐसी लाइन बनेगी, ये एंगल आपका थर्टी डिग्री आ रहा है, तो ये जो वैल्यू आपको यहाँ पर दिखाई देती, ऑल राइट, ये वैल्यू दिखाई देती आपको, वो क्लियरली दिखाई देती कि ये पूरी वैल्यू अगर थर्टीन है, ये पूरी वैल्यू अगर थर्टीन है और मैं स्केल डायग्राम बनाऊँ तो आपको ये वैल्यू दिख रही है कि नहीं, सिंपली कि साढ़े छः से कम है, फॉर श्योर, मिड पॉइंट से नीचे साढ़े छः से कम है, है ना। तो you can just think of, और एक चीज़ और भी आपको समझ में आएगी, साढ़े छः से कम है और ये जो फाइव आपने यहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है, उसके कंपैरिजन में बहुत कम भी नहीं दिख रहा है कि बहुत कम है, ठीक है, बट साढ़े छः से कम है तो आपका ये बी ऑप्शन डिलीट हो जाएगा, क्योंकि ये क्या कह रहा है आपसे, एट के अराउंड नहीं पॉसिबल है। I am looking for a value which is less than six point five और अराउंड फाइव के आसपास हो। तेरह पच्चीस पैंसठ, yes looks probable. Five plus twelve root three, right, twelve root three किसके बराबर होगा आपका, ट्वेल्व इंटू सेवनटीन के बराबर होगा, लगभग twenty plus five twenty five, right. ये भी आपका फाइव के आसपास आ रहा है, कंटेंशन में है, राइट। अगर मैं इस वैल्यू की बात करूँ तो ये भी सिक्स के आसपास आ रहा है, ऑलराइट। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ऑप्शन एलिमिनेशन इतना आसान यहाँ पर नहीं है। स्केल डायग्राम अगर आप बनाने की कोशिश भी करोगे then you can at least rule out one option but not others, इसलिए आपको सॉल्व तो करना पड़ेगा। या फिर आप और क्लोज जाने की कोशिश करोगे, अप्रॉक्सीमेशन में और ज़्यादा सोचने की कोशिश करोगे, तो एग्जाम में आपको स्केल अलाउड नहीं है कि आप डायग्राम प्रॉपर ड्रॉ कर लो, फिर तो आप देख ही लोगे कि कितना लेंथ है, फिर तो कुछ करना ही नहीं है। लेकिन ये सब करना फिर चीटिंग माना जाएगा, ठीक है, वरना इतना ऑब्वियसली आपको नहीं दिख रहा है, right. So just have no worries, try it out, ऐसे करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन करा है कि एक इक्वल ट्राइंगल है और एक दूसरा इक्वल ट्राइंगल ड्रॉ किया गया है, उसके अंदर मिड पॉइंट को ज्वाइन किया गया है और प्रोसेस को सेवन टाइम कंटिन्यू किया गया, सेवन टाइम्स, एक बार बनाया गया, एक ट्राइंगल बना, दूसरा, तीसरा, ऐसा करके। What is the area of four triangle to the seven triangle, ये चीज़ें आपको बता चुके हूँ, बता चुका हूँ मैं पहले। देखो मिड पॉइंट को जब आप ज्वाइन करते हो, when you join these mid points, right, you get another triangle. इस ट्राइंगल को अगर मैं बोलता हूँ ट्राइंगल वन, तो फिर कह रहा है कि जब दूसरी बार आप मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करोगे you will get another triangle that I will call it triangle two. तो आपको पता है एवरी टाइम जो एरिया होता है ना वन फोर्थ हो जाता है। So the definition is simply that if you are trying to find area of the nth triangle in this fashion, तो उसका जो एरिया होगा nth triangle का, जिसको ए एन बोल रहा हूँ, वो सबसे पहले के एरिया का टू की पावर टू एन टाइम्स होता है, one A upon two to the power two N. अब आपसे देखो इन्होंने क्या बोला, लेट्स से कि आपको एरिया रेशियो निकालना है, ठीक है, किस ट्राइंगल का, मान लिया ए एन वन और ए एन टू, ये दो ट्राइंगल्स हैं, इसका एरिया निकालना है। मान लिया ऐसे लिखता हूँ A N two upon A N one का एरिया निकालना है। तो देखो क्या होगा आपका, सिंपली ये जो वैल्यू है two to the power two N reciprocal है, तो अल्टीमेटली देखो क्या बनेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वैल्यू अल्टीमेटली आप इसको लिख सकते हो two to the power two और ये हो जाएगा N one minus N two, simple. अगर मुझे इस तरह से रिश्ता या रिलेशनशिप कैलकुलेट करना है तो मैं लेट से कहता हूँ ए सेवन, ए सेवन क्या होगा आपका, ए अपॉन समथिंग समथिंग ऐसे करके जाएगा। तो ये अल्टीमेटली रिलेशनशिप आपकी बिल्ड होती है, ठीक है। यहाँ इन्होंने क्या बोला है, fourth triangle to seven triangle. अगर मुझे fourth triangle to seven triangle निकालना है तो मैं इसको बोल सकता हूँ लेट से सेवेंथ, और इसको मैं क्या बोल सकता हूँ फोर। तो आप कहोगे ये वैल्यू क्या हो गई आपको सेवन और ये हो गई आपकी फोर। तो सेवन और फोर माइनस कितना हुआ थ्री, टू की पावर सिक्स बना। क्लियर और नॉट? टू की पावर सिक्स क्या होता है sixty four, sixty four ratio one आपका आंसर होगा, सी ऑप्शन। तो इट्स प्रीटी सिंपल, कुछ भी इसमें मुश्किल है नहीं। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ही एक ट्रायंगल से दूसरे ट्रायंगल पे आप जाते हो, जंप कितना आता है वन बाई फोर का। सो, ऐसे मैं सोच सकता हूँ कि मैं फोर्थ से अगर सेवन्थ जा रहा हूँ, फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन्थ, आप ऐसे देखो ध्यान से, ठीक है, तो आप रिवर्स फैशन में बढ़ सकते हो कि इसका एरिया अगर वन है तो इसका एरिया चार गुना होगा, इसका एरिया और फोर टाइम्स होगा, इसका एरिया और फोर टाइम्स होगा, तो वन रेशियो सिक्सटी फोर यानी सिक्सटी फोर रेशियो वन। क्लियर है, इतना भी आसान है। फोर टू सेवन जाना है, रिवर्स में स्टार्ट करो, इसका एरिया अगर वन है तो इसका area four time, four time, four times, आपको ऐसे मिल जाएगा सिक्सटी फोर रेशियो वन। इस तरह के एक्सप्रेशन में जाने की जरूरत ही नहीं है, जस्ट बी एश्योर्ड कि आपको क्लैरिटी है तो आंसर तो जल्दी आना है। Just like this, mark, mark the answer. Question ये कह रहा है कि एक इक्वल ट्रायंगल है, इस इक्वल ट्रायंगल में क्या किया जा रहा है ध्यान से देखना। कह रहा है इक्वल ट्रायंगल में आपका बी डी ड्रॉ किया गया है जो कि ए सी के परपेंडिकुलर है। बी डी ड्रॉ कर दिया मैंने जो कि ए सी के परपेंडिकुलर है। आपसे कह रहा है कि बताओ बी डी स्क्वायर किसके बराबर होगा। तो प्रोसेस देखिए बहुत सिंपल है। You will say I know equal triangle जिसका साइड टू होता है तो बी डी मेरा रूट थ्री होता है। अगर आप बी डी स्क्वायर पूछ रहे हो तो B D square is equal to simply root three का स्क्वायर थ्री, और ऑप्शन जो दिया हुआ है उसमें आपको पता है ये तो वन वन होगा, ये थ्री ए डी स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, three times one square is three. कुछ भी नहीं करना है, आप ऐसे मार्क कर दो। ट्रेडिशनली लगाना है देन पाइथागोरस, ठीक है, use the Pythagoras. So you will say that A B square जो आपका होगा that will be equal to क्या आपका ये हो जाएगा simply B D square plus A D square. और आपको पता है ए बी क्या होगा यहाँ पर, ट्वाइस ए डी का होल स्क्वायर है ना, क्योंकि ये आपका हाफ साइड हो जाता है, बाइसेक्ट करता है और इक्वल ट्रायंगल है, तो ये बन जाएगा B D square plus A D square. और आपका यहाँ से बी डी स्क्वायर अगर आप कैलकुलेट करो तो four minus one three A D square. Straight forward easy question, you can mark like this, C option. देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक डी जो पॉइंट है वो एक पॉइंट है side B C of the triangle A B C. तो ये आपका ट्राइंगल ए बी सी है। ट्राइंगल ए बी सी में कह रहा है कि जो ये पॉइंट है आपका डी पॉइंट, वो इस तरीके से है बी सी पे कि ये आपका परपेंडिकुलर हो गया, तो ये पॉइंट आपका डी हो गया। और ई कह रहा है पॉइंट है ए डी पे, और इस तरीके से है कि ए ई और ई डी का रेशियो फाइव रेशियो वन का है, तो मतलब यहाँ पर अगर ई पॉइंट हो गया तो this ratio is five ratio one, तो I can say five x and x. Five ratio one का मतलब five x and x. A E is five x, so E D is x. और कह रहा है कि जो आपका बी ए डी है, बी ए डी यानी this angle, this angle is given to be thirty degrees, लिख दिया। Tan of angle A C B is equal to six times D B E. तो देखो जरा डी बी एंगल क्या है, ये राइट, डी बी एंगल आपका ये है, और tan of angle A C B, तो ए सी बी में अगर जाना है तो आई विल से सिंपली ये वाला एंगल, राइट। तो जरा देखते हैं कि tan of angle A C B जो मुझे दिया हुआ है और दूसरा जो एंगल मुझे प्रोवाइडेड है वो है आपका tan of D B E, so tan of D B E angle, right. इन दोनों को लिखते हैं पहले। सो tan of A C B की अगर आप बात करोगे, राइट, अगर मुझे इस एंगल का टैन निकालना है, tan, so it will be simply what I can say it is going to be six x perpendicular, six x upon this D C, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो six x upon D C, because ये वाला एंगल मुझे निकालना था, टेन ऑफ दिस एंगल। दूसरा ये है सिक्स टाइम्स है tan of angle D B. अगर मैं डी बी को ध्यान से फोकस करूं तो आप कहोगे यहाँ परपेंडिकुलर कितना है एक्स, what is base, base is B D. So pretty simple that six x got cancelled और सिक्स एक्स कैंसिल हो गया तो आपको ये मिल गया कि बी डी आपका डी सी के बराबर है। यहाँ से बी डी अगर डी सी के बराबर है तो ये क्या हो गया, बाइसेक्टर हो गया। क्लियर है कि नहीं है? This became the bisector. B D आपका डी सी के बराबर हो गया। आपसे पूछ क्या रहा है कि एंगल ए सी बी बता दो, मतलब ये वाला एंगल मुझे बताना है। क्लियर, ये वाला एंगल मुझे बताना है। तो देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये बाइसेक्टर आ गया और ये यहाँ पर परपेंडिकुलर भी है, तो एक लाइन वर्टेक्स से ड्रॉ की गई है जो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो आपको पता है कि फिर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाता है। This becomes isosceles triangle, isosceles triangle हो जाता है। और आइसोसेलेस ट्रायंगल में आपको ये भी पता है कि ये वाला जो होता है ये एंगल बाइसेक्टर भी होता है। That is also known fact कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में जो मीडियन होता है वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है, साथ ही साथ आपको पता है ये बराबर होता है और ये आपका एंगल बाइसेक्टर भी होता है। तो ये थर्टी है तो ये क्या हो गया, पूरा का पूरा सिक्सटी हो गया। साथ ही साथ आपको ये भी पता होगा कि कोई भी आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर एक एंगल भी सिक्सटी डिग्री हो जाए आइसोसेलेस ट्रायंगल में तो वो ट्रायंगल इक्विलेटरल हो जाता है। तो यहाँ पर ए सी बी जो एंगल आपसे पूछ रहे हैं ये क्या हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री। इवन ये वाला एंगल भी सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। तो अच्छा सवाल था, you need to relate things and then mark the answers. Simple is, question is simple, but आपकी अलर्टनेस बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि A D B C F जो है ट्राइंगल की मीडियन है, तो आपको बताना है इसमें कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो देखिए क्या है कि ये चीज़ ऑलरेडी आपने थ्योरी में देखी होगी, बट यहाँ पर एक रिवीजन हो जाएगा कि ए बी सी एक ट्राइंगल है जहाँ पर आपके मीडियंस है जो मैं फटाफट बना देता हूँ कि this is one median A D, then you have another median which is B E, that this, this is the median, and then you have another median which is C F. So ये आपका सी हो गया, ये एफ हो गया, तो ये भी आपका बराबर है। इसके बाद कह रहा है कि कोई रिलेशनशिप डेवलप करनी है A D B C F यानी लेंथ ऑफ द मीडियंस में और जो साइड्स हैं उनकी लेंथ में। तो आपको देखिए मैं ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि अगर आप यहाँ पर लिखते हो कि ए बी प्लस ए सी, अगर आपने लिखा ए बी प्लस ए सी यानी फ्रॉम वर्टेक्स है जो दो साइड्स हैं उनको लिख दो, तो ये वैल्यू जो होती है ये आपकी किससे बड़ी होती है, it is more than twice of A D, ये ट्वाइस ऑफ ए डी से बड़ी होती है। ठीक है, तो ऐसे ही आप कहोगे ए बी प्लस ए सी, फिर आप कहोगे यहाँ पर कि मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि B C plus B A, so B C plus B A जो बी से शुरू होने वाला मीडियन है ट्वाइस ऑफ बी से बड़ा होगा ये। और ऐसे ही अगर आप लिखते हो C A plus C B, तो इसका जो सम होता है वो ट्वाइस ऑफ सी ए से बड़ा होता है। और अगर आप इनका सम कर लो तो लेफ्ट में आ जाएगा twice of A B plus B C plus C A, sum of length of sides जो है आप इसको पेरीमीटर भी बोल सकते हो। और यहाँ पर आपका A D plus B E plus C F आ जाएगा और इसका भी ट्वाइस कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपका जो रिलेशनशिप यहाँ पर बिल्ड हो रहा है वो ए ऑप्शन बन रहा है। जो पेरीमीटर होता है ट्राइंगल का, that is more than sum of length of the medians, right, that's what you can easily write. पर देखो क्या है कि ये तरीका तो हुआ ट्रेडिशनल, जो आप कहीं ना कहीं थियरी में पढ़ चुके थे, इसमें कोई चैलेंज नहीं है। पर इस क्वेश्चन को देखिए शॉर्टली करना है तो क्या तरीका हो सकता है वो आप जरा थोड़ा सा ध्यान से सोचते हैं इसके बारे में। आप कहोगे कि if I just think about equal triangle, क्योंकि कोई चीज़ किसी भी ट्राइंगल के लिए करेक्ट है तो वो इक्वल ट्राइंगल के लिए भी करेक्ट होगी। इक्वल ट्राइंगल में जो मीडियन की लेंथ होती है ना वो क्या होती है, दैट इज रूट थ्री, और तीनों मीडियन बराबर होते हैं। तो यहाँ पर जहाँ पर A D B C F लिखा है सारे क्वेश्चन में, it is just simply nothing but three root three. Equal triangle अगर स्टैंडर्ड वाला लिया टू वाला तो मीडियन लेंथ रूट थ्री होगा, तीन मीडियंस हैं तो थ्री रूट थ्री हो गया। और राइट साइड में वैल्यू क्या है, अगर सम ऑफ साइड्स आपने लिखा है तो दैट इज सिक्स। आप खुद बता दो कि कौन सा रिलेशन इसमें करेक्ट है, ए करेक्ट और not. Three root three is five point one, this is six, definitely correct. पर क्या बी सही है? हम ये भी वेरीफाई करेंगे कि कोई और ऑप्शन भी कहीं इस पर्टिकुलर केस में सही ना हो रहा हो। आप कहोगे दूसरे में तो उल्टा दिया है तो कभी सही नहीं होगा, बराबर दिया है कभी सही नहीं होगा, रूट टू टाइम्स दिया है ये भी गलत है। Six root two is not equal to three root three, गलत। तीन ऑप्शन अगर गलत होते हैं तो चौथे का सही होना उसकी मजबूरी होती है, ये ऑप्शन करेक्ट होगा। तो आप अगर रिलेशन नहीं भी जानते हो ये वाला, तो ये आंसर जरूर लगा के आओगे एग्जाम में। जस्ट हैव दिस क्लैरिटी कि कैसे मैं एक स्टैंडर्ड ट्राइंगल को मान के भी अपने क्वेश्चंस कर सकता हूँ। You will find very easy ride, आसानी से एग्जाम में क्वेश्चंस निकल जाएंगे आपके। चलिए क्वेश्चन देखते हैं कि एक ट्राइंगल आपका दिया हुआ है पी क्यू आर। तो ये देखो ट्राइंगल क्या है, पी क्यू आर लिख दिया, और आपसे कह रहा है कि एस और टी पॉइंट्स कैसे हैं। एस यहाँ पर पी पे है और टी आपका कहाँ पर है, टी आपका यहाँ पर है कहीं, ठीक है। तो इसके साथ क्या कहानी दी हुई है जो आपको अंडरस्टैंड करना है वो है कि एंगल जो पी क्यू आर है, लेट्स से अल्फा, ये पी एस टी के बराबर है। ऑल राइट, तो ये एंगल आपका अल्फा है, ये पॉइंट टी है, ओके। तो आपको ये सिचुएशन पक्का ध्यान होगी कि जब भी कभी ऐसा होता है, सो जो आपका ट्राइंगल पी एस टी होगा that will be similar to triangle P Q R के। क्यों होता है भाई? देखो एक एंगल तो कॉमन ही है पी दोनों में, और एक जो एस वाला एंगल है वो क्यू वाला एंगल है सेम हो गया, दो एंगल सेम होते हैं ट्राइंगल सिमिलर हो जाता है। बट जो करस्पॉन्डिंग साइड्स है वो थोड़ी इंटरेस्टिंग है, उनको आपको देखना पड़ेगा कि बड़े वाले ट्राइंगल का ये जो साइड है वो छोटे वाले साइड के इस ट्राइंगल के करस्पॉन्डिंग होगा, इस साइड के करस्पॉन्डिंग होगा, राइट। वाई? बिकॉज हमें इक्वल एंगल, अगर ये एंगल अल्फा और अल्फा बराबर हो गए हैं, ठीक है, तो ये एंगल हमें बीटा लेना पड़ेगा और यहाँ पर ये वाला एंगल बीटा होगा फुल प्लस, क्योंकि एस टी पैरेलल नहीं है क्यू आर के, पैरेलल होती तो केस अलग होता है, है ना। पैरेलल वाले केस में तो क्या होता है कि करस्पॉन्डिंग साइड्स भी सेम हो जाती हैं, क्योंकि ये अल्फा अल्फा होता है और ये बीटा बीटा होता है, है ना, आसान होता है आइडेंटिफाई करना। यहाँ थोड़ा उल्टा केस है, पर ट्राइंगल सिमिलर हो गए। अब आप क्या कहोगे कि जैसे मेरे पास ये वैल्यूज आगे देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है आपको। पी टी की वैल्यू आपको दी है five, P T is five, P S is given to be three, ये वैल्यू आपको थ्री दी है। टी क्यू ये लेंथ जो है आपको ये कितना दिया हुआ है, ये थ्री थ्री दिया हुआ है। आपसे पूछा गया कि एस आर की लेंथ क्या है, what is length of S R.
right. This length I need to calculate. तो आप ज़्यादा टाइम मत लगाना, मतलब इट्स वेरी सिंपल क्वेश्चन, कैसे आइडेंटिफाई करना है। आप कहोगे यहाँ पर अल्फा के अपोजिट फाइव है तो बीटा के अपोजिट क्या है, थ्री है। बड़े वाले ट्रायंगल में आप कहोगे अल्फा के अपोजिट क्या है, थ्री प्लस एक्स, जो निकालना है एक्स, अल्फा के अपोजिट हुआ है, बीटा के अपोजिट क्या है, आप कहोगे एट। सो जो मेरा थ्री प्लस एक्स आया आपका, that is equal to forty by three. X की वैल्यू कितनी हो गई आपकी, thirty one by three, C option. So not difficult, it's very very simple question, है ना, आपको तकलीफ नहीं होनी चाहिए सवाल को करने में। आप देखिए एक, एक थोड़ा सा आइडिया और लगा सकते थे, दूसरा तरीका मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो यहाँ पर अल्फा के अपोजिट और बीटा के अपोजिट जो साइड रेशियो है फाइव रेशियो थ्री का था, तो यहाँ पर अगर बीटा के अपोजिट जो वैल्यू है मेरी वो एट आ रही है, आप ध्यान से देखो, अगर ये वैल्यू मेरी एट आ रही है तो आप खुद कहोगे कि ये थ्री है तो मुझे फाइव चाहिए, right. So that is five by three times, five by three times इसका निकालोगे तो आपको फोर्टी बाई थ्री मिल जाएगा, ऑलराइट। तो ये जो फोर्टी बाई थ्री आपने निकाला, आपको ये टोटल वैल्यू फोर्टी बाई थ्री मिल गई। फोर्टी बाई थ्री में थ्री माइनस कर लो तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, थर्टी वन बाई थ्री। ऐसे भी निकाल सकते हो, इसमें कोई चैलेंज आपको मिलेगा नहीं, आसानी से हो जाएगा। Now look at this question. Question क्या कह रहा है कि आपका एक ट्राइंगल दिया हुआ है ए बी सी, तो मैंने लिख दिया triangle A B and C, और इसमें क्या कह रहा है कि ओ एफ जो आपका है वो परपेंडिकुलर है ए बी के, तो यहाँ पर कई पॉइंट ओ है जहाँ पर ओ बोल रहा है आर्थो सेंटर है। सो आर्थो सेंटर आपको पता है क्या होता है, अल्टीट्यूड्स जो आप ड्रॉप करते हो ना, तो इन अल्टीट्यूड्स के इंटरसेक्शन से मिलता है आपका ortho centre, right. So ortho centre is point of intersection of the altitudes, ये आपका ऑर्थो सेंटर है, राइट। तो यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है कि ए बी के जो परपेंडिकुलर आपका ओ एफ है, O F is perpendicular to A B, है ना, और जो ओ ई है वो ए सी के परपेंडिकुलर है, दिस इज ओ ई। और क्या कह रहा है कि जो आपका बी ई की लेंथ है, ओ ई की लेंथ आपको दी है टू और बी ई की लेंथ आपको कितना दिया हुआ है, बी ई की लेंथ आपको दिया हुआ है फाइव। पूछा क्या है आपसे, O F into O C. So O F into O C अगर आपसे पूछा गया है, ओ एफ इंटू ओ सी, तो देखो ये बहुत ही आसान सा केस है, कुछ भी चैलेंजिंग नहीं है। अगर आपको थोड़ा सा भी डिस्कशन याद है ऑर्थो सेंटर का तो आपको ये बताया जा चुका है कि अगर ये आपका ऑर्थो सेंटर है लेट से एच, और ये ए है, ये एच है, ये आपका लेट से डी है, तो A H into H D जो आपका होता है, A H into H D या एच इंटू डी एच आप कह लो, और ये जो वैल्यू आप बी कह लो यहाँ पर, तो that is equal to B H into H E, है ना, ये रिलेशन होती है, ये सिमिलरिटी से आ जाती है। तो ओ एफ इंटू अगर मुझे निकालना है O F into O C, so that will be simply equal to O E into O B, right, that is what I will get.
O E into O B. तो अगर ऐसा होगा तो आप कहोगे कि ओ ई की जो वैल्यू है यहाँ पर, ओ बी की जो वैल्यू है वो फाइव माइनस टू कितना है, थ्री, ठीक है, फाइव माइनस टू थ्री है, तो थ्री इंटू टू ये सिक्स आ जाएगा, और O F into O C भी आपका फिर सिक्स हो गया, क्योंकि O F into O C C के बराबर होगा, that will be equal to six which is option C. आसान सवाल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस क्वेश्चन करने में, डायरेक्ट एक्सप्रेशन बेस्ड है, तो आपको ये ऑर्थोसेंटर वाला एक्सप्रेशन पता होना चाहिए, क्वेश्चन निकल जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन और देखो, कह रहा है Aastha cuts a triangle out of a cardboard and tries to balance triangle horizontally with the tip of her finger. On what point will she be able to balance the shape of any kind of triangle? देखिए बहुत आसान सवाल है, आप हमेशा ध्यान रखो कि एक टर्म होता है जिसको बोलते हैं centre of mass. Centre of mass का मतलब ये होता है कि किसी भी ज्योमेट्रिक फिगर का, let's say there is a triangle, there is any any इस तरह का मटेरियल है, तो इस मटेरियल में एक पॉइंट ऐसा डिफाइन किया गया है जिसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ मास या ज्योमेट्रिक सेंटर। तो सेंटर ऑफ मास या ज्योमेट्रिक सेंटर जो होता है उस पर कहते हैं कि आप इस पूरे को रिप्लेस कर सकते हो कि आप सारा मास आपका यहीं पर है, तो इस पर अगर आप इसके अबाउट ये बैलेंस हो जाएगा, इसके इस पे अगर आप अपना रख दो, कोई भी मैंने एक पॉइंट लिख दो, तो उस पॉइंट से इसको पूरा का पूरा उठाया जा सकता है, बिकॉज जो पूरी बैलेंसिंग है उस मास की उस पॉइंट पे होती है, जिसको ज्योमेट्रिक सेंटर हम बोलते हैं, सेंटर ऑफ मास बोलते हैं। ट्रायंगल के केस में वो सेंटर ऑफ मास क्या होता है, सेंट्रोइड, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सेंट्रोइड जो है आपका आंसर हो गया, गुरुत्व केंद्र, कि अगर उसको उठाना है टिप ऑफ हर फिंगर तो दैट विल बी सेंट्रोइड, गुरुत्व केंद्र, जो कि इसका आंसर हो गया। बहुत ही आसान केस है, कुछ भी नहीं है मुश्किल इसमें। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्राइंगल आपका है, that triangle is what, you have a triangle A B C, मैंने लिख दिया यहाँ ट्राइंगल ए बी सी है। डी क्या है, बी सी का मिड पॉइंट है, डी आपका बी सी का मिड पॉइंट हो गया, और ई क्या है, ए डी का मिड पॉइंट है। So I am drawing A D, और ई मेरा क्या है, इसका मिड पॉइंट हो गया। Let's say I must draw in a better way, E इसका मिड पॉइंट हो गया, और ई अगर इसका मिड पॉइंट हो गया तो अब हमने क्या किया कि एक लाइन हमने ली है बी, और बी लाइन को हमने एक्सटेंड किया है और वो ए सी को टी पे मिलता है, तो इसको इंटर, इसको मैंने क्या किया और ये इसको टी पे मिला, तो इसको अगर ये टी पे मिलता है तो क्या कह रहा है, ए बी की वैल्यू आपकी अट्ठारह है तो मैंने एटीन लिखा, बी सी की वैल्यू आपकी सेवनटीन है तो मैंने यहाँ पर सेवनटीन लिखा, और ए सी की वैल्यू आपकी दी है फिफ्टीन तो मैंने यहाँ फिफ्टीन लिखा। पूछ क्या रहा है कि टी सी बता दो, what is the length of T C. अब ये आपको अच्छे से ध्यान होगा, इसको मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि ये अगर मिड पॉइंट होता है, ये आपकी लाइन हो गई एक, राइट, और ये मीडियन है, इस मीडियन का जो मिड पॉइंट है उसको एक वर्टेक्स से मिला के अगर आगे एक्सटेंड करते हो, आपको शायद ध्यान हो कि एक लाइन फिर अगर इसके पैरेलल में खींच दूँ ऐसे तो ये one ratio one ratio one बनता है, ठीक है। अगर मुझसे टीसी पूछ रहा है तो टीसी क्या होगा, इस पूरे साइड का टू थर्ड होगा, सो टू थर्ड ऑफ फिफ्टीन इसका आंसर हो गया, that is equal to ten, so answer is ten. तो उम्मीद करता हूँ कि ये लेसन भी आपको अच्छा लगा होगा और काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you, have a great time.